येस, स्टार्ट करते ही जेए मेंस 7 जिनवरी शिफ्ट 2 का पेपर का डिसकेशन और जेए मेंस शिफ्ट 2 का पेपर भी बिलकुल शिफ्ट 1 की तरह है, इन फैक्ट बिलकुल और ज्यादा एजी है, और जिसा मैंने आपको बोला था, आप देखेगी पेपर बिलकुल अगर आ का था, करीब करीब 5 to 6 कोश्चन थे, जो 1st राउन में बहुत क्विकली सॉल्व कर सकते थे, 2nd राउन में आप 10 कोश्चन और 3rd राउन में आप लगवग 10 कोश्चन यानि, यह एक पाटन हो सकता था, और less than 1 आज में पूरा पेपर सॉल्व किया जा सकता था, कोश्चन डि dy by dx equal to 1, why not equal to 1, then the value of x where the curve cut x, this question काफी अच्छा है, तो देखिए इसको हम चाहें तो ऐसा कर सकते थे, इसको ऐसा ले जाएं, तो dx upon dy equal to y square minus x, या dx upon dy plus x equal to y square, यह कहला हैगी linear differential equation, direct solution सीखा हुआ था आपने, जो जो चीजे पढ़ाई गई थी, अगर आपने उसको बहुत अच प्रॉपर टेक्निक के साथ पढ़ाये गया था, उसको थोड़ा सा गर्यात करेंगे, तो आपकी कभी भी प्रॉब्लम नहीं हो सकते, एक बहुत अच्छा score कर सकते थे, और integrating factor क्या होता है, direct आप लिख सकते थे, e power p into dy, but यहाँ पर y की जगे x हो गया, तो यहाँ का integrating factor होगा e power 1 dy, यानि e power y, right, यहाँ गया, तो e power y into x equal to, यहाँ पर हुआ e power y into y square dy, obviously यहाँ पर आप by part लगाएंगे, तो क्या होगा, x e power y, देखें, पहली बार में मिलेगा, e power y square e power y, minus 2 y e power y dy, yes or no? और जब दोबारा करेंगे, तो x e power y, e power y overall common भी आएगा, तो y square minus of 2y plus 1 हो जाएगा, तो plus 2 plus of c, देखें, इसका करेंगे, तो क्या होगा, y e power y minus e power y into 2 multiply में है, इसलिए मैंने लिखा minus 2y, और minus minus plus हो गया, अब आपको given है, x की value 0 पर y1, यह given है, और आपको एक और चीज़ आपको मैंने बोली थी, कि short track सबसच ही होती है, कि question की steps कम से कम लिखें, अब x की value 0 पर y1 है, तो x 0 रखा तो यह 0, यहाँ यहाँ रखा 1, minus 2, 2 तो यह 1 मिला, plus c, तो इसका मदलब c का value हो गया, minus of e, right, तो यहाँ रख दीजिए, x e power y equal to e power y, y square minus 2y, plus 2 minus of e, अब देखिए, आपको बोला है, अब यह question खतन नहीं हो, then the value of x, where the curve cut x axis, अगर curve x axis को cut कर रहा है, तो y 0 होगा, y की value 0 रख दो, तो यहाँ 0, यह 0, यह 0, यह 0, यह भी e power 0, 1, तो 2 minus e, देखे, directly आगया, तो x का value आगया, 2 minus e, अगर आपकी approach right है, आप बहुत easily question को handle कर सकते थ note करिए question को, चले, next question देखे, next question में क्या बोला है, if 3 plus 4 plus 8 plus 9 plus 13 plus 14 plus 18 up to 40 term equal to s and s equal to 102m, तो आपको m बताना, देखे, question कितना simple है, कि इस पूरे का summation में 102 into को यह एक और factor होगा, वो factor का value बताना है, आपको logically समझे, अब इसमें देखिए, अगर आप ध्यान देखे, तो 3, 8, 13, 18, 4, 9, 14, यह दो अलग-अलग series हैं, और दोनों का ही difference, क्योंकि 5 है, तो आप चाहें तो इससे add भी कर सकते हैं, जिससे add करिए 17, इससे add करिए 17, इससे add करिए 27, 37, right, अगर difference सेम है, क्योंकि 5, 5, 5 है, तो आप command भी कर सकते हैं, यानि 40 term को आपने convert करके 20 term कर लिया अब क्योंकि यह AP है, और AP के 20 term का summation निकाल सकते हैं, 20 by 2, 2 into A, plus 20 minus 1, यानि 19 into 10, 2 common निकल के चाहें, तो cancel कर दीजिए, या इसससे को cancel कर दीजिए, 10 into 14, plus 190, right, यानि logically अगर हम देखें, तो 10 into 204 आया, क्यों ना 204 को पहले हम 10 into 2 into 102 लिखते हैं, तो 102 into 20, आप से पूछा गया 102 into M क्या, तो M का value क्या आ गया, 20, यानि आप किस approach से question कर रहे हैं, इस पे solution depend करता है, बस approach सहीं रखिए, question अपने आप solve होता जाएगा, note कर लेजे question को, yes, next question देखते देखे, क्या है question, इस तरह के questions काई बार कियें, 36 CR plus 1 into K square minus 3 equal to 35 CR into 6, then the number of order pair, R, K is R, और K की value क्या होगी, एक चीज़ गिवन है, K belong to integer, R तो already integer होता ही है, क्योंकि NCR से आया, K भी साथ में दे दिया integer, तो confusion खतम, आप देखे, simple, आपको मैं बताता हूँ, ये R plus 1 upon 35 CR equal to, आप चाहें, तो ऐसा लिख सकते है, NCR plus 1 upon N minus 1 CR minus 1, आप एक step में कर सकते हैं, देखे, आप अगर लिखते हैं, मैं आपको समझा देता हूँ, upon R plus 1 factorial into 35 minus R, क्योंकि इसके साथ करते हैं, upon factorial 35 upon, देखे, factorial R into 35 minus R, this equal to 6 upon K square minus 3, अब देखे, एक 36 से 35 cancel हो जाएगा, 36 से 6 cancel हो जाएगा, डारेक्ट भी लिख सकते हैं, चलिए अभी step समझाने के लिख देता हूँ, यहाँ पर ये पूरा cancel, ये उपर जाएगा, तो नीचे क्या मिलेगा, R plus 1 equal to 6 times of K square minus 3, ये cancel 6 times, यानि आप ऐसा भी लिख सकते हैं, K square minus 3 equal to R plus 1 upon 6, या K square equal to 3 plus R plus 1 upon 6, अब देखे, एक चीश समझे, सबसे पहले कि R की value जो है, less than or equal to 35 हो सकती, एक बात, दूसरी बात हमें ये पता है, कि K एक integer है, तो यहाँ पर आपको वो multiple रखने होंगे, जिससे की, ये ठीक, उसी form में बने, जिससे ये cancel हो सकते, जैसे, अगर माल लेजिए, आपने R की जगे 5 रखा, तो एक possibility है, कैसे, आपने 5 रखा, तो 5 plus 1, 6, 6 by 6, ये हो गया, cancel 4, तो K square equal to आगया, plus minus 2, राइट, और क्या रख सकते थे, आर की जगे, एक और रख सकते थे, इसके लावत 6 का ये multiple लेना है, 35 भी ले सकते थे, ठीक, इसके पहले और कोई में नहीं ले सकते, 35 लेते तो क्या होता, 3 plus 36 by 6, यानि 6, ये हो गया 9, तो K equal to plus minus 3, राइट, अब आपको order pair पूछे, तो order pair मतलब हो गया, देखिए, 2, 5 के साथ देखिए क्या है, 5 के साथ 2, 5 के साथ minus 2, similarly, 35 के साथ 3, and 35 के साथ minus 3, तो total number of order pair कितने बन गए, 4, राइट, ये समझाने के लिए steps लिखिए, केवल simple NCR का आपने formula यूज किया, NCR का formula जब use किया, तो ये आया, और इससे K square equal to 3 plus R plus 1 upon 6 मिला, तो K square equal to 3 plus 6 by 6 equal to 4, then K square equal to plus minus 2, K square equal to 9, तो K equal to plus minus 3, ये K है, क्लिया रहे, note करिए question को, yes, next question करते हैं, देखिए क्या, If 4 alpha into minus 1 to 2, E power minus alpha mod x dx equal to 5, then alpha is, अब अगर ध्यान दीजिए, mod alpha मतलब even function है, और minus A to plus A की property में आपने पढ़ा even function तो 2 times, चाहें तो आप ये कर सकते थे, ये 4 alpha है, देखिए क्या कर सकते थे आप, आप इसको ऐसा लिख सकते थे, minus 1 to 1, E power minus alpha mod x dx, प्लस, 1 to 2, E power minus alpha mod x dx, this equal to 5, अच्छा, अब ये 2 time हो जाएगा, और ये क्योंकि इस range है positive है, इन दोनों के integration में upon alpha आएगा, चाहें तो आप cancel कर दें, अगली step में कर देंगे, तो देखिए, E power minus alpha x dx, प्लस, 1 to 2, E power minus alpha x dx, equal to 5, real line से भी कर सकते हैं, इस तरह के question जो हमने real line में सीखे हुए, क्योंकि दोनों का integral एक ही होगा, बार-बार नहीं रखना पड़ेगा, खैर अभी ये question इतना छोटा है कि जावत नहीं नहीं भी करेंगे तो चलेगा, minus E power minus alpha x upon alpha, 0 to 1, minus, ये minus इसका है, E power minus alpha x, 1 to 2 upon alpha, this equal to 5, ये देखे, alpha common निकल के cancel, यानि लॉजिकली अगर आप समझें, तो आपको कुछ ऐसा मिल गया, 4 times of, अब आपने जब यहाँ पर रखा होगा, तो ये minus 2 into E power minus alpha minus of 1, क्योंकि 0 रखेंगे तो, और यहाँ पर मिला होगा, minus, यहाँ तू नहीं है, minus E power minus 2 alpha, और minus E power minus alpha, this should be 5, अब पूरा रेंज करें, तो 4 times of, यह हो जाएगा, minus 2 E power minus alpha, एक काम यह कर सकते हैं, आप E power minus alpha को t मान लीजे, तो question जल्ली हो जाएगा, तो minus 2T plus 2 minus T square, क्योंकि E power minus alpha को t माना, plus T, this equal to 5, तो देखें, question पूरा ऐसा कुछ बना होगा, minus T square minus T plus 2 equal to 5, यह सब को दल ले जाएगे, 40 square plus 40, अब यह 8 हुआ, वहाँ गया है, तो minus of 3 equal to 0, right, 40 square plus 40 minus 3 equal to 0, आप इसे real line से भी कर सकते थे, बिल्कुल tough question ही, simple सरीके से solve हो सकता था, अब इसके factor बना है, minus 12 लाना है, तो 6 or 2, obviously, तो 40 square plus 60 minus 2 T minus 3 equal to 0, 2 T common, तो 2 T plus 3 minus 2 common, sorry, minus 1 common, तो 2 T plus 3, तो इसका मतलब T की एक value है 1 by 2, और T की एक value है minus 3 by 2, अब एक चीज़ आपको यह पता है, यह question है, e power minus alpha equal to 1 by 2, और e power minus alpha equal to minus 3 by 2, negative हो ही नहीं सकता इसका result, क्योंकि expansion का output negative नहीं होता, इसका मतलब e power minus alpha equal to 1 by 2, log ले लिजे, तो minus alpha equal to log 1 by 2, यह alpha equal to log 2 यह ln 2, तो ln 2 is the right answer, question को देखिए, करना चालू करिए, simple question धुणे, simple से tough पर जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा, और पूरे आप 25 questions तक पहुश सकते हैं, depend करता है, आपके से approach से question स्टार्ट कर रहा है, note करिए question, yes, next question देखते देखिए क्या है, coefficient of x power 7 in 1 plus x power 10, x into 1 plus x power 9 plus x square into 1 plus x power 8, up to x power 10 is, सबसे पहले याद रखिए, x power 0 से start है, और 10 तक गया, या 1 plus x power 10 से start है, यहाँ पर 1 plus x की power 0 होगी, एक चीज हमेशा रखिए, जब भी counting 0 से हो, be careful, यहीं पर mistake होती है, देखिए, 0, 1, 2, 3, 4, 4 finger नी, finger 5 है, पर 0 है, counting number तो यहाँ पर total term 11 है, और simply आपको दिख रहा है कि यह GP है, क्यों ना पहले GP के submission से इसको add कर दिया जाए, तो अगर मैं add करूं तो a into 1 minus, या कोई भी एक ले सकते हैं, इससे कोई फ़रेक नहीं बढ़ेगा, 1 minus, इसका division होगा, तो यह मिलेगा, x upon 1 plus x की power 11, क्योंकि total term 11 है, upon 1 minus x upon 1 plus x, देखिए, add किया, 1 plus x से 1x सब्टेक्ट होगा, तो नीचे बचेगा, केबल 1 और यह 1 plus x, तो आपको ऐसा कुछ मिलेगा, 1 plus x की power 10, 1 plus x की power 11, minus x power 11, upon 1 plus x power 11, into 1 plus x, यह वाला, यह मिला 10, यह पूरा ही cancel होगया, देखिए, question बहुत ही ज़्या हो गया, अब आपको केवल x power 7 का कोफिशेंट बताना, तो इससे तो आप एक सेकेंड में बता सकते है, 11c7, यहनि 11c4, 11 into 10 into 9 into 8, upon 4, 3, 2, 1, right, 4, 2, 0, 8 से completely 8 cancel, यह 3 times, 33 into 10, 330 is the right answer, question दिखने में जभूर लग सकता है, बढ़ा पर कितना simple, अच्छा, conception question था, आप कैसे solve कर सकते हैं, आपको समझ में आ गया होगा, note down this question, yes, next question देखते देखे क्या है, और आप ध्यान करिए कि इस question को हमने vector में, बिल्कुल vector की पहली glass में मैंने आपको बताया था, dot product के साथ, यह बहुत common question है कि if a, b, c are unit vector such that a plus b plus c equal to 0, then a, b plus b, c plus c equal to minus 3 by 2, कई बार करा है, और आपको एक d ओर दिया है, और lambda comma d पूछा, minus 3 by 2 से एक बात confirm हो गई, कि यह दो answer reject हो गए, और याद होगा आपको कैसे करना है, तो simple, इसकी squaring कर देंगे, और किसी भी vector का square, उसके modulus square के equal होता है, इसका मतलब यह unit vector है, तो mod a, mod b, mod c, 1 है, इसलिए, जब आप squaring करते है इसकी, तो a square, plus b square, plus 2 times of, जो आपसे पूछा गया है, यह एक आपने करा हुआ है, अब यह क्योंकि 1, 1, 1, 3, और minus 3 by 2, तो इस वाले part का minus 3 by 2, अब आपको यह बताना है, d क्या होगा, अब देखिए, इस option में a cross b, इस option में a cross c है, ओके, तो हम देख लेते हैं, क्या होगा d, d क्या है, a cross b, plus, b cross c, plus c cross a, इस से हम किसी a की value निकाल लेते हैं, माल लेजे कि इस से आपने suppose c की value निकाली, या b की निकाली, तो b को लिख सकते हो, minus a minus c, ठीक है, तो a cross b, plus, इस b की जगे भी लिख सकते हैं, चलिए अब देखते हैं, minus a, minus c, cross c, plus c cross a, देखते हैं, इसी तरीके से करना होगा, देखें, यह मिलेगा, minus a cross c, यह c cross c, 0 हो जाएगा, plus c cross a, ओके, अब यह c cross a है, यह भी एक काम कर तकते हैं, यहाँ पर भी b की जगे आप चाहें, तो यही लिख सकते थे, minus a, minus c, plus c cross a, plus c cross a, ठीके, तो यह two times c cross a हो गया, और देख लेते हैं, अब देखें, यहाँ पर a 0 हो गया, यह मिला कितना, minus of a cross c, plus of c cross a, plus of c cross a, यह भी c cross a है, तो three times of c cross a, right, three times of c cross a, अब three times of c cross a नहीं है, कोई आप इसमें एक बार चेक कर लिए जड़ा, कहीं पर कोई mistake, a cross b, minus a cross c, this is c cross है, ठीके, यह c cross है, इसका मतलब हो सकता, यह नहीं है, क्योंकि यह plus में दिया है, तो इसका मतलब यह answer होगा, अब इस answer का मतलब यह होगा, कि आप c की value रख दीजिए, कुछ नहीं करना है आपको, आप c की value रख दीजिए, तो आपने जब c की value रखती होगी, तो देखिए क्या होगा, a cross b, plus b cross c की जगे रखा, minus a, minus of b, plus c की जगे फिर रखा, minus a, minus b, cross a, right, अब देखिए होगा, a cross b, अब इसका इससे गया, तो minus b cross a, b, b, 0 हो जाएगा, plus इसका इससे गया, 0, फिर बिला, minus b cross a, इसको a cross b, इसको भी a cross b, तो देखिए, यह आगया, three times of a cross b, then this is the right answer, यानि आप हमने जो करा था, हम पहले ही दो answer reject पर चुके थे, और जब हमने पहले जो mistake करी थी, mistake नहीं करी थी, मतलब हमने जो निकाला था, उससे जो निकला था, b की value जब निकाली थी, तो आपने b की value निका लिए थी minus a minus c और उससे मिलता था minus minus यहां रहा था तो यह भी नहीं था तो बच्चा हुआ यानि आपको इसको यह चेकी नहीं करना था logically तो अगर आपने वो लिया था तो भी कोई problem नहीं थी अगर वो answer होता तो यहां minus आना चीए था जो नहीं आया था हमने पहली step में लिए यह तो मैंने आपको समझाने के लिए लिखा otherwise इसको solve नहीं करना था right note कर लिजे चले next question देखते देखे क्या है if fx equal to x cube minus 4x square plus 8x plus 11 if language's mean value theorem is applicable fx in 0 to 1 then the value of c यह short form में लिखा language's mean value theorem अब 0 to 1 में c की value बताना है language's theorem आपको पता है f-c equal to fb कितना है जी question fb minus fa upon b minus और यह theorem रोलेज में convert हो जाती है अगर fa equal to fb हो अब 0 से 1 में बोला है तो देखे 0 से 1 में यह 1 से बड़ा answer यह भी यह दो answer reject आपको यह भी आदत होना चीए कि अगर answer reject कर पाँ जैसे previous question में हमने पहले 2 option reject करें 3rd भी reject हो गया तो बचा हुआ अपने आप correct हो गया यहनि अगर आप logically, constructually strong हो तो आपके पास बहुत सारे तरीके हो सकते है question को minimum time में solve करने के बहुत सारे तरीके मतलब method एक ही होगा approach क्या depend on question अब simple है 1-4 प्लस 8 प्लस 11 right 19, 20-4, 16 minus f 0 रखा तो 0 रखा तो केव 11 अपन 1-0 तो 3x square इसी को c लिखा जाता है 8x प्लस 8 यह मिला 5 तो 3x square minus 8x minus 3 plus 3 equal to 0 yes तो क्या आ गया 3x square minus 8x plus 3 equal to 0 अब 9 अब 8 इसके 9 के factor नहीं बनेंगे कोई बात नी formula method उसके ले 8 plus minus b square minus 4ac 9 4 जा 36 by 2a तो क्या आ गया देखे 8 plus minus अब कभी भी separate करने में problem हो तो इसको 66 मानो 66 मानते तो 30 या भी 28 हुआ तो 28 मतलब 2 root 7 by 6 यानि 4 plus minus root 7 by 3 अब देखे 4 plus root 7 नहीं हो सकता क्योंकि बढ़ा हो गया तो 4 minus root 7 by 3 ये आ गया answer 4 minus root 7 by 3 language is mean value theorem का बहुत ही simple question है इसी x को हम c लिख देते हैं बस और कोई change नहीं होता है ऐसा लिख देते हैं equation में 3c square minus 8c plus 8 note down this question yes next question देखे देखे next question क्या है कितने standard question है अगर आपने बहुत ही conceptual पढ़ा ही किये तो आप एक बहुत अच्छा score कर सकते है देखे क्या है next question if 3x plus 4y equal to 12 root 2 is the tangent to the ellipse x square by a square plus y square by 9 equal to 1 then distance between foci of ellipse a देखे y equal to अगर mx plus c हो और ellipse की equation ये हो तो आपने पढ़ी हुई है standard form ये सारी चीजे बहुत अच्छे से cover की गई थी a square m square plus b square या c square equal to this one अब आप इसको चाहें तो ऐसा लिखने y equal to minus 3 by 4 x plus 4 का जब divide होगा तो 3 root 2 right यानि आप ऐसा बोल सकते हैं 3 root 2 मतलब 18 square कर दीजे 18 equal to a square m square मतलब 9 by 16 plus b square मतलब 9 सबसे पहले इससे a square calculate हो जाएगा यह मिला 9 equal to a square 9 by 16 यानि a square equal to 16 यानि a equal to plus minus 4 तो plus 4 लेंगे अब आप से क्यों की फोकाई आप सा distance में फोकाई पूछा फोकाई का distance होता है 2 a e तो आपको पहले e लेगेगा तो e होता है root 1 minus b square upon a square means root 7 by 4 हो गया question solve तो 2 into a a is 4 into root 7 by 4 यह cancel तो 2 root 7 यानि distance between फोकाई is 2 root 7 basic concept पे based question से अगर आप बहुत अच्छे से preparation कर रहे हैं तो कहीं आपको problem आई ही नहीं सकती यह note कर लेजिए question को yes next question देखते देखे क्या है if y root 1 minus x square equal to k minus x root 1 minus y square and y1 equal to minus 1 by 4 then d by by dx at x equal to 1 by 2 क्या करेंगे देखिए इस तरह का question आपने किया हुआ है याद करिए यही किया ही question in fact किया है simple way में करने की कोशिश करिए confuse मत हो यह x की जगे आप sin a और y की जगे आप sin b ले लीजिए तो देखिए single step sin b cos a plus cos a sin sorry x को क्या लिए sin a cos b equal to k और इसको भी यह समझाने के लिए लिखिए a plus b equal to k यानि a plus b आपको direct actual में मैं चाहता हूँ आप direct यह वाली step लिखे a की जगे sin inverse x plus sin inverse y equal to sin inverse के जिससे जिसका डिफ्रेंशन 0 हो जाएगा देखिए 1 upon root 1 minus x square plus 1 upon root 1 minus y square कि अपने आपी remove होगे आपको कुछ नहीं करना equal to 0 dy by dx एक तरह से मिला minus अब यह हो सकता था answer पर आपको थोड़ा सक answer में पूछा है कि अगर x की value 1 by 2 है उस case में y भी दिया है minus 1 by 4 तो dy by dx क्या होगा यह बताना है रख दीजिया 1 minus 1 by 4 upon 1 minus यह सौरी यहाँ पर यह x square आएगा यह y square आएगा क्योंकि यह उपर जाएगा तो 1 minus 1 by 16 upon 1 minus 1 by 4 then minus के साथी 15 by 16 upon 3 by 4 4 time cancel हो जाएगा और यह 5 तो minus root 5 by 2 is the right answer देखी कितना अच्छा question है करे हुए सारे question वो है जो आपको पढ़ाए गए थे class में करे गए थे आप अगर किसी भी course से जोड़े होंगे classroom online pen drive तो मैं बिल्कुर sure हूँ कि आपने इस सब questions करे हुए और आप बहुत अच्छा score कर सकते हैं note करिए question को yes next question देखते देखे next question क्या है if a1, a2, a3 up to a9 are in gp a i less than 0 यानि सभी term जो है वो less than 0 है a1 plus a2 equal to 4 a3 plus a4 equal to 16 sigma i sorry i equal to 129 a i equal to 4 lambda then the value of lambda आप से इस question में value of lambda पूछी गई है अब सुनिएगा क्या करेंगे इस question में देखे अगर हम series को ऐसा ले ले a a r a r square up to a r power 8 सबसे पहले तो ये लिया तो a1 plus a2 क्या होगा ये ले लिया a plus a r equal to 4 यानि a common तो 1 plus r equal to 4 ऐसी a3 plus तो a r square plus a r cube equal to 16 a common लिया r square भी common लिया तो 1 plus r equal to 16 यानि a r square common लिया तो 1 plus r अब a into 1 plus r को हम 4 लिख सकते a into 1 plus r को तो r square equal to 4 then r equal to plus minus 2 अब r को plus minus 2 आया है तो क्योंकि यहाई less than 0 है तो r अगर हम minus 2 लेंगे तो अपने आपी सब टम छोटे हो जाएंगे तो r हुआ minus 2 minus 2 यहां रग दिजिए तो a into minus 1 equal to 4 तो देखिए a equal to हो गया minus of 4 अब आपको सीरीज मिल गई 9 term का summation ही तो करना है तो 9 term का summation क्या होगा a into 1 minus r power 9 upon 1 minus r equal to 4 lambda ऐसा दिया है एक इतना है minus 4 1 minus r is minus 2 की power 9 upon 1 minus minus 2 plus हो जाएगा equal to 4 lambda 4 से 4 भी cancel क्या आजाएगा देखिए पूरा solve करें हम तो ध्यान से करेंगा solve जिससे mistake ना हो तो 1 minus यह 3 का multiply कर दीजे यह 3 इसमें solve हो जाएगा तो minus 1 minus 512 512 क्योंकि 2 power 9 है तो minus minus plus हो जाएगा और upon 3 equal to lambda यानि basically minus 513 upon 3 equal to lambda यह cancel हो जाएगा तो minus 1 time 271 minus 171 equal to lambda this is the right answer right note down this question